हेलो एवरीवन, तो batch B two that is batch second of NCERT या PRELIMS Simplified through MCQs हम लोग की फर्स्ट ऑफ मार्च से स्टार्ट होने वाली है। देखो, कहने को तो बैच है लेकिन वन टू वन मेंटरशिप कह सकते हो इसको। इसको इस जो भी बैच चलती है उसमें हम लोगों ने क्या इंक्लूड किया है, सबसे पहले समझ लो कि इसमें मेरा मेन मोटिव होगा कि आपकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन रखना है थ्रू MCQs। मतलब मेन एजेंडा मेरा यही है। मैं देखता हूँ कि नॉर्मली लोग बहुत सारे सब्जेक्ट्स को बार बार रिवाइज भी कर लेते हैं, लेकिन उनका MCQs पे ग्रिप्स कम होता है। बहुत सारे कंसेप्चुअल एक प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहाँ पे आप क्वेश्चंस डील नहीं करते हो, थ्योरेटिकल पोर्शन को बहुत अच्छे तरीके से ब्रशिंग करते रहते हो, लेकिन फाइनल जो आउटपुट होता है वो प्रीलिम्स में नहीं मिल पाता। आपको पता होगा इंडिया में भी कोई भी एग्जाम चल रहा है, यूपीएससी हो जाए, स्टेट पीसीएस हो जाए, या CAPF ले लो, या फिर यूपी पीसीएस ले लो, बीपीएससी ले लो, कहीं की भी कोई भी पीसीएस ले लो। अब द, अब ना देखा जाए तो मेन कंपटीशन आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीलिम्स में दिखता है, ठीक है। प्रीलिम्स जो बहुत बड़ा फैक्टर हो गया, इसकी वजह है कि प्रीलिम्स जो है वो एलिमिनेशन पॉइंट है, यहाँ से आपको ईजिली एलिमिनेट कर दिया जाता है, क्योंकि जो मान लो कोई भी पीसीएस है वहाँ फोर टू फाइव लाख बच्चे भरते हैं और उनको प्रीलिम्स में मैक्सिमम लगभग 95 टू 97% को रिजेक्ट करना होता है, शायद इससे भी ज़्यादा, मान लो 99.99% को रिजेक्ट करना होता है, <clears throat> ठीक है। <clears throat> तो मेन मोटिव क्या है इस बैच का, देखो कहने को बैच है बट एक नॉर्मल कहते हैं इंप्रूवमेंट बैच कह सकते हो इसको। MCQs के थ्रू आप सिंप्लीफाई करोगे चीज़ों को, टॉपिक्स को ईजिली ब्रेक डाउन करोगे। बैच बी वन ऑलरेडी चल रहा है, दस ग्यारह क्लास हो चुके हैं उसमें। क्लासेस कहने का मतलब ग्यारह क्लास अगर कहूँ तो ग्यारह इंटू दो कर देना, क्योंकि लगभग बीस दिन से चली आ रही है। किस तरीके से जो बैच का मॉडल होता है वो हमारा, देखो सिंपल सा बात है, दो दिन का स्लॉट रखा जाता है स्टार्टिंग में। डे फर्स्ट को आपको आपको असाइन की जाती हैं टॉपिक्स, या फिर जो शेड्यूल हो सकता है उसको कह सकते हो, थ्रू आपको NCERT से उसको रिवाइज करना होता है। या तो आप NCERT से कर लो या फिर कोई भी सोर्स जो आप एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक या फिर कोई भी चीज़ से आप फॉलो करते हो उससे फॉलो कर लो। अच्छे तरीके से डे वन को रिवाइज कर लो, जो चार मैक्सिमम चार से पांच टॉपिक्स मिलेंगे आपको दो दिन के स्लॉट में, ठीक है। उसको पहले रिवाइज करोगे, दो सब्जेक्ट एट ए टाइम चलेगा। जैसे हमारा अभी चल रहा था Modern Indian History, उसके साथ चला आपको जनरल केमिस्ट्री, ठीक है, General science की पार्ट जनरल केमिस्ट्री, फिर मेडाइवल स्टार्ट हुआ है, उसके साथ अभी बायो सेगमेंट स्टार्ट हो चुका है। इस तरीके से पैरेलली, ताकि आपके लिए मोनोटोनस ना हो, आपके लिए बोरिंग ना हो, क्योंकि देखो दो दिन पे आपको 50 MCQ सॉल्व करने हैं, वो 50 MCQs कहने को तो 50 MCQs हैं, लेकिन वो 200 MCQs के बराबर होंगे, क्योंकि जो भी जो भी टॉपिक्स मैं लेता हूँ, जो भी क्वेश्चंस मैं पिक करता हूँ, मेरे द्वारा खुद के द्वारा हैंड पिक्ड होता है। देखो लगभग कम से कम नहीं भी ना तो apart from basic general PCS और UPSC PYQs, I have solve many questions. लगभग आप समझ लो कि हर एक सब्जेक्ट की नहीं हुई तो इतने क्वेश्चंस के थ्रू गया हूँ कि मुझे पता चलता है कहाँ पे प्रीलिम्स में किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कहाँ पे आप किस तरीके से डिस्कार्ड कर दोगे, कहाँ पे आप रिजेक्ट हो जाओगे, ठीक है। रिजेक्शन रेशियो जो क्वेश्चंस के थ्रू होते हैं वो मुझे पता चल जाता है क्वेश्चंस को देख के, और उसकी जो ऑप्शंस होते हैं उसमें से भी आप क्या निकाल सकते हो, क्या एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, वो भी मुझे पता चल जाता है, ठीक है। इसका सिंपल सा बेसिक फंडा है कि आप जितना ज़्यादा सर सर को तोड़ोगे, सर को तोड़ने का मतलब यही है कि जितना ज़्यादा ब्रेन स्टॉर्मिंग करोगे आप क्वेश्चंस पे, उतनी ज़्यादा आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी होगी, ठीक है। एनसीईआरटी बहुत लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन जब बात आती है क्वेश्चंस पे तो उसको आप उस तरीके से नहीं जज कर पाते जिस तरीके से एग्जामिनेशन में उसको उठा के डाल दिया जाता है, है ना। तो मेन मकसद यही होगा, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस मेरे द्वारा खुद के द्वारा हैंड पिक्ड होंगे, यूपीएससी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट पीसीएस के क्वेश्चन होंगे और एनसीईआरटी बेस्ड होंगे। फिफ्टी इज टू फिफ्टी का मॉडल होगा, पचास परसेंट एनसीईआरटी से होंगे, फिफ्टी परसेंट आपको स्टेट PCS, UPSC, CAPF या फिर अदर आपको पीवाईक्यूज देखने को मिलेंगे, जो कि स्टैंडर्ड क्वेश्चंस होंगे जहां से आप डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट को ले सकते हो, ठीक है। तो अभी ये स्टार्ट होने वाला है फर्स्ट ऑफ मार्च से। ऑलरेडी थोड़े से आ, कुछ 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 एस्पिरेंट्स ने ज्वाइन किया है। फर्स्ट बैच में लगभग एटी स्टूडेंट्स हैं और काफ़ी ठीक चल रहा है। लेकिन उसमें ना मैं एक चीज़ देखा हूँ, देखो मेरा मेन मोटिव यही था कि इस बैच के थ्रू आपको कंसिस्टेंट करना। देखो आपकी शेड्यूल कुछ भी हो, लेकिन आप दो दिन में पचास MCQs लगा सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। चाहे आप कितने भी कंक्रीट अपनी शेड्यूल को पैक करके रखे होगे, फिर भी आप चाहोगे तो दो दिन में फिफ्टी MCQs जो कि आपको इंडिया के किसी भी एग्जाम में हेल्प करेगा, उसको आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। लेकिन फिर भी देखो कंपटीशन कहाँ पे फॉल करता है मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> देखो लगभग पहली बैच हमारी एटी एटी एस्पिरेंट्स की है, है ना। स्टार्ट किया पहले फोर्टी, स्टार्टिंग के चार पाँच वीडियोस, चार पाँच दिन के शेड्यूल को फोर्टी के प्लस बच्चों ने अटेंड किया लगातार रेगुलरली, ठीक है। मैं कोशिश किया हूँ कि मैं एक भी दिन फेल ना करूँ, मतलब लगभग मुझे चार घंटे लग जाते हैं, चार से पाँच घंटे क्वेश्चन फ्रेम करने में, उसकी सॉल्यूशन निकालने में, उसके नोट्स तैयार करने में। नोट्स मैं क्यों देता हूँ, देखो जो भी क्वेश्चन से जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे, बुलेट पॉइंट्स मिलेंगे, जो चीज़ें उस पचास क्वेश्चन की एक्सट्रैक्ट होगी ना, उसको मैं हैंड रिटन मोड में प्रोवाइड करता हूँ ताकि आपके लिए आसान हो जाए। आप जब उसको रिवाइज करने जाओ तो आप बार बार फिफ्टी डेढ़ घंटे की वीडियो बनती है पचास क्वेश्चन को एनालिसिस करने का, वो आपको ना देखना पड़े बार बार, ठीक है। तो देखो बेसिक एम यही रहेगा कि डे वन को आपको टॉपिक शेड्यूल्स बताए जाएंगे, फिर आप उसको रिवाइज करोगे यूजिंग एनसीईआरटी और any way that you want. फिर हम लोग दो सब्जेक्ट एट ए टाइम एक साथ पोर्शंस को रखेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ मैं किस तरीके से इसको किया था। फिर डे टू को आपको प्रोवाइड की जाएगी टेस्ट, 45 टू 50 क्वेश्चंस होंगे, उस 45 टू 50 क्वेश्चंस को आप टेस्ट दोगे और शाम तक में आपको प्रोवाइड की प्रोवाइड की जाएगी आंसर की। शाम तक में जो आपको आंसर की प्रोवाइड की जाएगी ना, उसको आप आंसर चेक करोगे, फिर अपने मार्क्स बता दोगे अगर आप इंटरेस्टेड हो तो बता दोगे, कंसिस्टेंट होना चाहते हो तो बता दोगे, अगर आप खुद में आ, खुद में अगर आप चाहते हो कि हाँ प्रीलिम्स आपके निकले, एनी how निकले और अच्छी कंसेप्चुअल एनालिसिस हो ठीक है, तो आप उसमें पार्टिसिपेट करोगे, फिर हम लोग उसकी वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, या तो उसी रात या उसके अगले सुबह तक आपको मिल जाएगी। ठीक है, तो ये हमारा होगा, ये मॉडल है बैच बी टू का। अगर आप चाहते हो, बहुत सारे बच्चों ने मुझे मेल किया था, मैसेज किया था कि सर अभी सी एस आई आर है, so you should wait for few days. तो पहली बैच तो मैंने निकाल दी थी, लेकिन अब सेकंड बैच भी निकल रहा है। अगर चाहो तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ, ऑलरेडी डे वन का जो डे वन की टेस्ट है वो तो ऑलरेडी ही आपको अपलोडेड है एज ए डेमो, लेकिन मैं फिर भी दिखाता हूँ क्वेश्चंस किस तरीके के होंगे। क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको नोट्स भी दिखाता हूँ, नोट्स किस तरीके से प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, आप देख सकते हो ये हमारा डे सेवन्थ का शेड्यूल था, सिक्सटीन एंड सेवनटीन फेब का। ठीक है, इसमें हम लोगों ने freedom struggle of India second phase nineteen fifteen से नाइनटीन थर्टी फाइव तक लिया था। फिर इसी तरीके से emergence of Swarajist, socialist and revolutionary activities in India, Simon Commission, Nehru report, NCM CDM, post CDM. ये जो चार टॉपिक्स है ना, ये आपको दो दिन मिला है। और इसके साथ साथ टिश्यू हेरिडिटी एवोल्यूशन, मतलब देखा जाए ना ओवरऑल तो बहुत ज़्यादा नहीं है। ठीक है, इससे क्वेश्चंस फ्रेम किए गए, आपको बताया गया कि कौन सी एनसीईआरटी आपको फॉलो करनी है। फिर उसके बाद आपको इसी की टेस्ट प्रोवाइड की गई थी, वो मैं आपको दिखाता हूँ कि टेस्ट किस तरीके का था। ठीक है, तो आप देख सकते हो, देखो सबसे पहले तो ये समझ लो कि जो टेस्ट डे सेवन था NCERT, UPSC, पीसीएस एग्जाम्स का, टॉपिक्स ऑलरेडी प्री डिफाइंड था, Indian nationalism second phase, general science में टिश्यू, हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन। ठीक है ना, तो आप क्वेश्चंस देखना, मैंने ना क्वेश्चंस वैसे पिक किए हैं जो कि आपकी ना ज़्यादा से ज़्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी कर सके। मतलब वो चीज़ें, वो टॉपिक्स होती हैं जैसे सीडीएम की वजह क्या थी, ठीक है, एनसीएम और सीडीएम में डिफरेंसेस क्या था, ठीक है, आप कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हो एनसीएम और सीडीएम मूवमेंट को। ठीक है, तो जो क्वेश्चन सेट किया गया किसी भी कंसेप्चुअल क्लैरिटी में को, को इंक्लूड करके किया गया, जैसे उसकी कॉन्टेक्स्ट पूछी गई, ठीक है, फिर ऐसे बहुत सारे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो आप एक बार में कलेक्ट नहीं कर सकते हो उसको प्रोवाइड किया गया ताकि आप वहां से बहुत कुछ निकाल सको। ठीक है, चलिए, मतलब मेरा हर एक हमेशा ये यही रहा है कि जो क्वेश्चंस मैं पूछूं उससे ना आपकी कंप्लीट एक थॉरो रिवीजन हो जाए। जैसे मान लो मैंने एनसीएम पूछा नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, तो इसमें से कौन कौन ओरिजिनल प्रोग्राम्स थे जो अडॉप्ट किए गए थे एनसीएम में, तो ये छः के छः मैंने दे दिए। ठीक है, छः के छः दे दिए। जैसे मैं temple entry of to defy untouchability, तो ये नहीं था इसमें, ये डायरेक्टली उसमें एडेड नहीं था। तो मैंने इसको ये जो क्वेश्चन दिया ना, मेरा मतलब ये था कि ये ना साउथ इंडिया में काफ़ी ज़्यादा, साउथ इंडिया में जस्टिस मूवमेंट के तौर पे चला था। ठीक है, टेम्पल एंट्री मूवमेंट चला था जहाँ पे लोअर कास्ट को टेम्पल में एंट्री दिलाने की बात की गई थी, संस्कृताइजेशन मतलब संस्कृत पढ़ाने की बात की गई थी। ठीक है ना, तो मैं यहाँ से आपको वो निकाल के लाया। ठीक है, तो इसको भी डिफाइन किया गया, जो नोट्स प्रोवाइड किए गए उसमें इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दिया गया, और साथ साथ में एनसीएम में जो चीज़ें हुई उसको भी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया। मेरा मेन मोटिव यही था, ये मोटिव नहीं था कि हाँ ठीक है आप रट लो ये सात चीज़ें हुई, ऐसा नहीं है, है ना। चलिए उसी तरीके से और देख लो, all parties conference nineteen twenty eight, all parties conference, हिंदू महासभा सारी की सारी, मुस्लिम लीग टोटल के टोटल। तो उसमें जानना मतलब ऐसी चीज़ें जो आपको लगे ना कि ये डोमेन में नहीं थी कहीं, मतलब याद नहीं कर पाया, इसको रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि ये तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस की घटना नहीं है, जलियांवाला बाग में नहीं है जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सेकंड या थर्ड लेयर या फोर्थ लेयर से पूछा जाता है एग्जाम में, है ना। तो एक अच्छा सा कंसेप्चुअल क्लैरिटी होनी चाहिए चीज़ों को लेके, तो उसको मैं उसी तरीके से डाला हूँ। तो देखो मेन मोटिव तो रहा, ऐसे क्वेश्चन डाल दिए। उसके बाद हम्म ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको डाले गए। फिर जैसे मान लो तीस क्वेश्चन मैंने हिस्ट्री के डाल दिए, या फिर twenty eight, twenty five, twenty six, twenty seven question डाल दिए। फिर उसके बाद हम लोग चले गए General science पे, जो मैंने उस दिन के सेगमेंट ली थी, हेरिडिटी हो गया, इवोल्यूशन हो गया, जो भी टॉपिक्स हो गया, उसको फिर इस तरीके से इस मोड में General science में इंक्लूड कर दिया, ठीक है। हैंड पिक क्वेश्चन होंगे, मेरे द्वारा क्वेश्चन हैंड पिक किए जाते हैं। मैंने वैसे वैसे क्वेश्चंस को ही इंक्लूड किया है, मतलब लगभग सेवन टू एट बुक्स मैं यूज़ करता हूँ, जहाँ मुझे लगता है कि हाँ ये क्वेश्चंस मैंने स्टार किए थे कभी, या इस क्वेश्चंस को यहाँ पे आके एग्जाम में बहुत रिपीटेटिव नेचर है, इधर इन यूपीएससी, स्टेट पीसीएस या किसी भी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस ही फ्रेम करते हैं जो क्वेश्चन बनाने वाले होते हैं, उनको यहाँ से कुछ ना कुछ मिलता है, तो मैं उसको प्रोवाइड करता हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूँ नोट्स, जो मैं नोट्स प्रोवाइड करता हूँ आफ्टर द टेस्ट. मतलब इतने सारे काम मैं खुद ले रहा हूँ क्योंकि इससे मुझे लगता है कि आपकी एक ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सकती है प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। जस्ट वेट। अब देखिए ऐसे नोट्स हो गए जो मैंने उस आ, आप कह सकते हो जो टेस्ट दिए उससे एक्सट्रैक्ट किए, ठीक है। मेजॉरिटी ऑफ जो टॉपिक्स होंगे वो आपको इनडायरेक्टली और डायरेक्टली हेल्प करेंगे प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से। जो भी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन जो आपको लगता है एग्जाम में आएगा उसको मैंने डालने की कोशिश की है। देखो नॉर्मल इन्फॉर्मेशन नहीं, पूरी की पूरी नोट्स में बना के थोड़ी दे रहा हूँ मैं, तो बस जो टेस्ट से निकलेगा, टेस्ट टेस्ट से जो भी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन या जो इन्फॉर्मेशन डिराइव होंगे उसको डाल रहा हूँ ताकि आपका एग्जाम ईजी हो जाए। जैसे मान लो ये वॉर्स थे तो ये पूछता है एग्जाम में हर जगह, तो एक पेज में इसको डाल दिया ताकि आप देखते रहो बार बार, है ना। तो ऐसे आपको देखने को मिल जाएंगे इन्फॉर्मेशन। देखो ये सीक्वेंस से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, मुगल्स में, तो इसको डाल दिया। इस तरीके से आप इसको बेनिफिट ले सकते हो। और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो इस बैच को, एनसीईआरटी, NCERT या फिर prelims simplified through MCQs batch को, जहां पे आपको वेरियस पीवाईक्यूज की एनालिसिस होगी, डिमेंसिफिकेशन होगा, सिंप्लीफिकेशन होगा और फिर NCERT की टॉपिक्स को सिंप्लीफाई किया जाएगा, तो आप मुझे telegram पे मैसेज कर सकते हो। telegram दो आईडी है, एक तो है आपको Entangledphotonn, ठीक है, फोटोन, और एक है आपको IPSimplified, ठीक है, ठीक है। आपको telegram चैनल पे इसकी दोनों की लिंक मिल जाएगी, आप वहां से जाके मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो ये हम लोग का रहा बैच बी टू, मार्च से शुरू हो रहा है, मार्च फर्स्ट से, और ये लास्ट बैच होगा। इसके बाद मैं बैच कुछ दिन तो नहीं स्टार्ट करने वाला हूँ। और हाँ, टाइम की कोई लिमिट मत रखना, दिमाग को फ्रेश करके आना, एकदम पूरी तरीके से डेडिकेशन देना। कोशिश करूंगा कि यूपीएससी प्रीलिम्स से पहले खत्म हो जाए, ठीक है। Thank you.